फ्रेंड्स, हम आज लेकर आए है कीवा सेंट्री नेपकिन का डेमो इस प्रोडक्ट में एक स्पेशल जेल टेकनोलोजी है जो लिक्विट को जेल में कनवर्ट कर देता है जिससे फुल डे गीलापन महसूस ही नहीं होता मतलब लीकेज का कोई चांस ही नहीं सुपर लिक्विड एब्सॉप्शन के साथ और स्पेशल एंटी बैक्टिरियल एजेंट और 3D साइड गार्ड के साथ बने यह सेंट्री नेपकिन के रेजर्ट्स बहुत अच्छे है खास बात यह भी है कि इसमें आपको मिलेगा एक वेजाइनल हेल्थ सेल्फ टेस्ट कार्ड बिलकुल फ्री नहीं कमाल का प्रोड़क्ट चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं इस डेमो के लिए हमने यूज किया है कीवा सेनिट्री नेपकिन के साथ बाजार में मिलने वाला एक आम सेनिट्री पैड सबसे पहले इस पैड को ओपन कर लेते हैं और टेबल पर प्लेस कर देते हैं अब हम ओपन करेंगे कीवा सेनिट्री नेपकिन का पैड Fens आपको बता दे diva sanitary napkin का size बहुत ही wide है इसका ये reason है कि ये ज़्यादा leakage coverage करेगा आप देख सकते हैं बाजार में मिलने वाला pad आपके सामने है और diva sanitary napkin का size ये भी आपके सामने है ज्यादा wide ज्यादा coverage अच्छा इस डेमो के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं लिक्विड 60 ml विकॉस ओन एबरेज लीडिस को 50-60 ml पर डे ब्लीडिंग होती है तो हम इसी के अकॉर्डिंग डेमो कर रहे हैं सबसे पहले मार्किट में मिलने वाला सेनिटरी नेपकिन पैड हम उस पर यह लिक्विड जो है डाल रहे हैं अब अगर ध्यान से देखें लिक्विड जो है थोड़ा सा लिक्विड यह एबसॉब कर रहा है बर बाकी लिक्विड जो है वो इधर उधर गिर रहा है ध्यान से देखें छीटे इधर उधर पढ़ रहे हैं यह प्रॉपरली एबसॉब नहीं कर रहा इसी हम आगे डिटेल में भी दिखाएंगे अब इसी तरह 60 ml जो है हम कीवा सेंट्री नैपकिन पर लिक्विड जो है यह स्प्रे कर रहे है देखें जैसे हमने उस पर स्प्रे किया था उसी तरीके से इस पर भी स्प्रे कर रहे हैं लेकिन कोई भी छीटे इधर उधर नहीं पढ़ रहे इसका मतलब है कि यह प्रॉपरली लिक्विड को एबसॉब करता है सेंट्री नैपकिन पैड के लिए बहुत इंपोर्टन पॉइंट है एबसॉब्शन अगर कोई सेंट्री नैपकिन पॉपरली एबसॉब नहीं कर रहा यानि सारा दिन गीला पन देखे एक टिशू पेपर हमने बाजार वाले सेंट्री नैपकिन के उपर डाल दिया है और ये पूरी तरह से वेट हो गया है इसी तरीके से एक टिशू हम कीवा सेंट्री नैपकिन के उपर भी रखते हैं देखे ये बिल्कुल भी गीला नहीं हो रहा इसका मतलब है कि जो लिकूर है वो प्रॉपरली सेंट्री नैपकिन में एबसॉप हो चुका है रिजर्ट्स आपके सामने है देखे इसे आप ध्यान से देख सकते हैं टिशू पेपर प्रॉपरली गीला है और यहाँ देखे ये बिल्कुल सूखा है तो लेडिस कैसे सुरक्षित रह सकते हैं ऐसे सैनिट्री नैपकिन से इसे और डिटेल में भी दिखाते हैं देखे ये हमने सैनिट्री नैपकिन लिया और इसे प्रॉपरली हैंट्स में हमने निचोड़ा देखिए ग्लास में जितना है वो सारा पानी निकल रहा है, मतलब इस सैनिटरी नैपकेन ने बिल्कुल भी लिक्विट को एबसॉब नहीं किया है, यानि ये टोटली फेल है, देखिए, लिक्विट बिल्कुल भी सैनिटरी नैपकेन में नहीं किया, फिर हम कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं ऐसे प्रोड़क्ट को देखें हम इसे काट के भी दिखाते हैं इसमीं जो लियर होती है वो लियर ही लिकुड को प्रोपरली एब्सॉप करती है यह देखें कि लेयर में कोई भी absorption नहीं है सारा liquid ऐसे ही निचोड के निकल रहा है यानि यह प्रोड़क्ट हुआ completely fail अब बात आती है कीवा sanitary napkin की सब्स उपर से तो हमने देख लिया यह absorb कर रहा है अब इसे निचोड के भी दिखाते हैं similarly जैसे हमने दूसरे के साथ किया था आप देखिए हम निचोड रहे हैं बिल्कुल भी liquid नहीं निकल रहा हम दूनों हैं से यह कटके देख लेते हैं देखिए उसी तरीके से हम इसे भी काटके देखते हैं फ्रेंट्स इसमें जो layers है यह properly liquid को gel में convert कर देती हैं यानि अगर यह जैल में convert हो गया तो इसका मतलब liquid जो है वो properly absorbed हो चुका है यह देखिए अपने इसकी layers को निकाला है आपके सामने है यह layer इसके properly absorption में help करती है यह इसकी next layers जिनोंने gel में convert किया हुआ है liquid को चली इस layer को भी हम निचोड के एक बारी देख लेते हैं थोड़े results और clear हो जाएंगे अब देखिए एक भी बून नहीं निकली इसका मतलब कीवा sanitary napkin properly liquid को absorb करता है यानि no figure bleeding जो है यह properly absorb करेगा यानि result में completely pass